नमस्कार दोस्तों, मेरे palm reading channel में आपका बहुत बहुत स्वागत है। आइए आज महत्वपूर्ण विषय पर चर्चा करेंगे और इनकी आयु तकरीबन साठ वर्ष की है। ये आगे के जीवन के बारे में जानना चाहते हैं, सफलता, प्रगति व ग्रोथ के बारे में जानना चाहते हैं, विदेश में है और लॉटरी की भी ये इच्छा रखते हैं, तो इनको जानना है कि लॉटरी मिलने के क्या योग बने हैं, जीवन पर ग्रोथ के, सफलता के, प्रगति के क्या चांसेस हैं और आगे अब साठ वर्ष के बाद की इनकी ज़िंदगी कैसी रहेगी। अब देखो, एक बहुत कॉमन सा बात है, एक बहुत ही अच्छी बात है कि अगर आप साठ वर्ष तक स्वस्थ जीवन व्यतीत कर रहे हैं तो बहुत भाग्यशाली हैं आप कि आज के समय में, आज के खाने पीने में अगर कोई व्यक्ति साठ वर्ष तक की आयु को बिता रहा है, स्वस्थ जीवन बिता रहा है, उसके बाद भी वो काम करने का कोशिश कर रहा है, तो एक प्रकार से ईश्वरीय कृपा आपके ऊपर है, बिल्कुल इस बात में कोई संदेह नहीं है। तो चलो, पहली चीज़ तो ये हो गई। अब इसके बाद हम बात कर लेते हैं कि आगे का जीवन कैसा रहेगा, अब साठ वर्ष के बाद की ज़िंदगी कैसी रहेगी, साठ वर्ष के बाद की ज़िंदगी में क्या योग बने हैं, उस महत्वपूर्ण विषय पर भी आपको जानना होगा। तो वो भी आप बिल्कुल आज के वीडियो के माध्यम से जाने, समझे और देखें कि आगे लॉटरी वॉटरी प्राप्त करने के क्या योग बने हैं और आगे लॉटरी के क्या चांसेस और किस प्रकार से आपकी ज़िंदगी की गाड़ी चलने वाली है। तो सबसे पहले सकारात्मकताओं से शुरू करते हैं। तो अगर आप पॉजिटिविटी देखेंगे तो ये जीवन रेखा तो बड़ी अच्छी रही है, जीवन रेखा तो एकदम अंतिम तक रही है। और मैं प्रायः कहता हूँ, अगर आपकी जीवन रेखा बिल्कुल दोष मुक्त है तो आप अपने जीवन में ऐसे बहुत ज़्यादा आगे बढ़ने वाले हैं, आप अपने जीवन में ऐसे बहुत ज़्यादा ग्रोथ करने वाले हैं, प्रगति करने वाले हैं। क्योंकि जीवन रेखा दोष मुक्त रहे तो ये एक अच्छी आयु को बताती है और आपका दिमाग रेखा रेखा अगर ठीक रहेगा तो आयु के साथ साथ, बात समझिएगा, आयु के साथ साथ जीवन में बिल्कुल ग्रोथ होगा, आयु के साथ साथ जीवन में बिल्कुल प्रगति को प्राप्त करेंगे, बिल्कुल धन लाभ को प्राप्त करेंगे, बिल्कुल सफलता को प्राप्त करके आगे बढ़ेंगे निसंदेह। तो ये चीज़ आपने समझ लिया, देख लिया, जान लिया कि अगर आपकी जीवन रेखा बेहतर है, अगर आपकी जीवन रेखा अच्छी है और आपकी माइंड रेखा अच्छी है तो आयु लंबी के साथ साथ आप अपने दम पर जीवन में बहुत आगे बढ़ेंगे, बहुत ग्रोथ करेंगे, बहुत सफलता को प्राप्त करेंगे। चलो, ये जीवन रेखा आपकी बड़ी स्पष्ट है, तो आयु तो बड़ी लंबी है, माइंड रेखा भी आपकी एक से अधिक ब्रांचेस के साथ है, मतलब अपने दिमाग के दम पर आप आगे बढ़े हैं, क्योंकि दिमाग के साथ साथ उम्र का होना भी ज़रूरी है, स्वास्थ्य का होना भी ज़रूरी है। अगर दिमाग के साथ साथ उम्र और स्वास्थ्य दोनों है तो ये एक डेडली कॉम्बिनेशन माना जाता है कि मतलब ऐसे में व्यक्ति बहुत ग्रोथ करते हैं, ऐसे में व्यक्ति बहुत प्रगति को प्राप्त करते हैं, बहुत धन लाभ को प्राप्त करके आगे बढ़ते हैं निसंदेह। अब इसके बाद और भी चीज़ें हैं जिसको देखना समझना बहुत इंपॉर्टेंट है। तो आप देख लो मरकरी लाइन, तो मरकरी लाइन आपके हाथ पर बन रही है, तो मरकरी लाइन अगर किसी व्यक्ति के हाथ पर बने तो ये क्या दर्शाती है। बुध रेखा अगर किसी भी व्यक्ति के हाथ पर बने तो ये दर्शाती है कि व्यक्ति व्यापारिक दिमाग के होते हैं। अगर ऐसे व्यक्ति जॉब भी कर रहे हैं तो ये व्यापारिक दिमाग या व्यापारिक माइंडसेट से आगे बढ़ने का कोशिश करते हैं, व्यापारिक माइंडसेट से आगे बढ़ते हैं, जीवन पर आगे बढ़ते हैं, ग्रोथ करते हैं, प्रगति को प्राप्त करते हैं निसंदेह। तो आपकी व्यापारिक रेखा भी आपके हाथ पर बहुत ज़्यादा अच्छी है, आपकी व्यापार में सफलता देने वाली रेखा भी आपके हाथ पर बहुत ज़्यादा शानदार है। तो मतलब आप आगे कोई आकस्मिक धन लाभ को प्राप्त कर सकते हैं, आगे कोई आकस्मिक धन लाभ को प्राप्त करके आप आगे बढ़ सकते हैं। फिर आप यहाँ पर देख लो तो एक स्पष्ट सूर्य रेखा है, मतलब आप गुणी भी रहे हैं। सूर्य रेखा आपके गुण को भी बताता है, सूर्य रेखा आपके पराक्रम को बताता है, सूर्य रेखा आपके समर्पण को बताता है, सूर्य रेखा पराक्रम, समर्पण व ग्रोथ को बताता है। और आप जीवन पर इस सूर्य रेखा के दम पर आगे बढ़ते हैं। आप जीवन पर इस सूर्य रेखा के दम पर बहुत ग्रोथ को प्राप्त करते हैं, बहुत सफलता को प्राप्त करते हैं, बहुत प्रगति को प्राप्त करते हैं निसंदेह। तो फिर आप यहाँ पर देख लो तो एक और सूर्य रेखा इधर को भी जा रही है। तो सूर्य रेखा क्या कुछ बता रही है? सूर्य रेखा बता रही है कि आप अपने जीवन में कितना ज़्यादा सफल होते हैं, कितने ज़्यादा ग्रोथ को प्राप्त करते हैं, कितने ज़्यादा प्रगति को प्राप्त करते हैं और कितने समझदार हैं, कितनी शालीनता है आपके अंदर, इस चीज़ का ये परिचय कराती है। तो वो शालीनता का परिचय सूर्य रेखा बिल्कुल दिखा रहा है, बिल्कुल दर्शा रहा है। फिर आप देख लो अब साठ वर्ष के बाद आकस्मिक धन लाभ को प्राप्त करने के क्या योग बने हैं। साठ वर्ष के बाद आकस्मिक धन धन प्राप्ति को लेके क्या इंडिकेशंस बने हैं, इस विषय पर इनको जानना है, इस विषय को इनको समझना है। तो आप देखो कंप्लीटली आपकी भाग्य रेखा एक से अधिक ब्रांचेस के साथ है, मतलब दो तीन क्षेत्र से आपको धन लाभ होना है, दो तीन क्षेत्र से आप इनकम करने वाले हैं, दो तीन क्षेत्र से आप प्रगति करने वाले हैं, दो तीन क्षेत्र से आप धन लाभ करने वाले हैं, दो तीन क्षेत्र से आप ग्रोथ करने वाले हैं। अगर आपकी भाग्य रेखा एक से अधिक ब्रांचेस के साथ हो तो आपका एक क्षेत्र तो जॉब है, एक व्यापार हो सकता है, एक आकस्मिक धन प्राप्ति को लेकर योग बन सकते हैं, एक आकस्मिक धन प्राप्ति को लेकर योग बन सकते हैं और आप जीवन पर आगे बढ़ सकते हैं, ग्रोथ कर सकते हैं। तो बिल्कुल योग बने हैं, लॉटरी वगैरह के भी योग बने हैं और एक से अधिक मकान बनाने के भी योग थे। यहाँ पर से भी स्क्वायर था, दो दो स्क्वायर है, तो ये भी एक से अधिक मकान बनाने की ये भी एक से अधिक मकान बनाने की तीव्र इच्छा, तीव्र क्षमता, तीव्र ग्रोथ को बताता है कि व्यक्ति एक से अधिक मकान बनाते हैं और जीवन में ग्रोथ करते हैं, सफलता को प्राप्त करते हैं, प्रगति को प्राप्त करते हैं निसंदेह। चलिए अब इसके बाद भी और चीज़ों को हम समझ लेते हैं, इसके बाद भी और चीज़ों को हम चीज़ों को हम समझ के बात कर लेते हैं, जान लेते हैं। तो आइए देखते हैं और समझते हैं और बताने का कोशिश करते हैं। तो आप देखोगे तो लाइफ लाइन, अब नेगेटिविटी, तो जुपिटर थोड़ा गड़बड़ स्थिति में है। अगर बृहस्पति किसी भी व्यक्ति का गड़बड़ हो तो ये इंडिकेट करता है कि व्यक्ति अपने जीवन में परेशानी, तनाव व दिक्कतों को झेलते हैं। व्यक्ति अपने जीवन में समस्या, दिक्कतों व तनाव को झेलते हैं। इनिशियल स्टेज से काफ़ी संघर्ष किए आप, काफ़ी संघर्ष करने के बाद ही आपको जो भी आज ग्रोथ मिला है वो मिल पाया है। आज जिस भी आप मुकाम पर है तो इनिशियल स्टेज में काफ़ी संघर्ष के बाद आप आगे बढ़े हैं, काफ़ी संघर्ष के बाद आपने ग्रोथ को व सफलता को प्राप्त किया है, ये भी रियलिटी है।
अब जीवन रेखा क्या कुछ बता रही है, तो ये माइंड लाइन है, ये लाइफ लाइन है। हाईली इंडिपेंडेंट, इंडिपेंडेंसी महज बीस बाईस वर्ष की आयु में आ गई। इंडिपेंडेंसी महज बीस वर्ष बाईस वर्ष की आयु में आ जाती है आपके जीवन पर। फिर आप यहाँ पर देखोगे तो यहाँ पर भी चीज़ें हैं जो कि कुछ ट्रायंगल्स हैं जो नेगेटिविटी दूर कर रही है और कंटिन्यू प्रगति की रेखा है, निरंतरता के साथ प्रगति की रेखा मौजूद है। आगे भी लाइफ लाइन बड़ी अच्छी चल रही है, लाइफ लाइन स्मूथ रही है, मतलब स्वस्थ रहे, मस्त रहे, स्वस्थ जीवन व्यतीत किया आपने और स्वास्थ्य बहुत ही उत्तम रहा है आपका और अच्छे स्वास्थ्य के भी आप धनी रहे हैं, चूँकि आपकी जीवन रेखा। अब देखो थोड़ी बहुत प्रॉब्लम्स जो होती है ना वो लाइफ का पार्ट होता है, थोड़ी बहुत समस्याएँ जो होती है ना वो जीवन का पार्ट होता है, उसको इस तरीके से दिमाग में नहीं रखते, उसको इस तरीके से दिमाग में लेकर नहीं चलते। तो थोड़ी बहुत स्वास्थ्य की प्रॉब्लम हो सकती है, थोड़ी बहुत परेशानी व तनाव व दिक्कत हो सकता है, वो सामान्य बात है। लेकिन यूजुअली आपका स्वास्थ्य उत्तम रहता है इस जीवन रेखा हो तो। एक बल्क में पैसे आने के योग ये तकरीबन आपके 58 ईयर्स के बाद ही बन गए, तो बल्क में पैसे भी आते हैं इस संदर्भ में, बल्क में धन भी आता है इस संदर्भ में, नो डाउट। फिर आप देखोगे तो शुक्र पर ये लाइंस मनी मैनेजमेंट की लाइन्स है, शुक्र बढ़िया है तो कंफर्टेबल लाइफ रहेगी। मंगल रेखा शानदार, थोड़े बहुत टेंशन की लाइनें बहुत ज़्यादा भी नहीं, शुक्र मंगल बढ़िया है तो जीवन अच्छा बीतता है, कंफर्टेबल बीतता है। गजब का थंब है, स्ट्रांग इच्छा शक्ति, यवा आकृति है, जब भी सपोर्ट चाहिए मिल जाएगा। डिज़ायर्स के अच्छे लाइन है, महत्वाकांक्षी हैं, सबके लिए करना चाहते हैं, बेहतरीन थंब है। तो व्यक्तित्व बहुत शानदार, ऐसे जातक का व्यक्तित्व जो होता है ना ये बहुत शानदार होता है, बहुत गजब होता है। अच्छे व्यक्तित्व के साथ ये आगे बढ़ते हैं, शानदार जानदार व्यक्तित्व के साथ आगे बढ़ते हैं। फिर आप देखोगे समझदारी की लूप काफ़ी अच्छी है, समझदार प्रवृत्ति के हैं, समझदारी पूर्वक जीवन को जीना चाहते हैं, समझदारी पूर्वक जीवन को जीते भी हैं। फिंगर पर खड़ी रेखा इंडिकेट कर रही है, दिल के अच्छे व्यक्ति, दिल में कोई किंतु परंतु नहीं। टिंड करे अच्छी धार्मिक आस्था, सैटर्न फिंगर लंबे तो मेहनती। सूर्य फिंगर हिम्मत को बता रहा है, बुध फिंगर फर्स्ट तक है, तो कम्युनिकेशन स्किल वाइज भी बहुत प्रबल है। वाक पटुता भी जो होती है ना इनकी, ये बड़ी ज़बरदस्त होती है। यहाँ से दबाव है तो थोड़ा दिक्कत है, बाकी परोपकारी रेखा है, सबके लिए करना चाहते हैं। माइंड रेखा बहुत ही अच्छी है, दो ब्रांचेस के साथ है, दिमाग तेज होता है, अर्ध रेखा भी काफ़ी शानदार है, विष्णु योग का फॉर्मेशन है, रूटीन को फॉलो करते हैं। फिर इसके बाद देखेंगे तो यहाँ पर कुछ साइंस है जो दो तीन क्षेत्र से धन लाभ को बता रहा है, ये भी ज़बरदस्त भाग्य रेखा। प्रॉपर्टी का योग थे तकरीबन चालीस के बाद बने थे। लाइन ऑफ एजुकेशन अच्छा है, बहुत समझदार, गजब की ये सूर्य रेखा बेहतरीन, सूर्य रेखा पर भी ट्रायंगल्स नेगेटिविटी दूर कर रही है। बुध पे खड़ी रेखा है, दिमाग तेज है, सन मरकरी अच्छी है तो बुद्धि विवेक से कार्य करते हैं। मंगल अच्छा है, पराक्रमी है, कभी हार मानने वाली पर्सनैलिटी नहीं है और ना कभी आप हार मानते हैं, क्योंकि दोनों मंगल आपका बढ़िया है, बेहतर स्थिति में है। फिर आप यहाँ पर देखेंगे चंद्रमा अच्छा है, पैसे की फ्लो बनी रहेगी, जब भी जीवन में धन की आवश्यकता हो कहीं ना कहीं से आ जाएगी। गजब का ये बेहतरीन बुध रेखा, तो ये भी योग को बता रहा है, विदेशी धरती से धन लाभ को ही बता रही है, चंद्रमा प्रबल है तो जब भी धन की आवश्यकता हो कहीं ना कहीं से धन आ जाता है। जब भी धन को लेके दिक्कत आती है तो कहीं ना कहीं से इसका सॉर्ट आउट, इसका एक रिजल्टेंट भी आपको मिल जाता है। तो धन को लेके भी परेशानी, धन को लेके भी तनाव, इन प्रकार की दिक्कतों का आपको सामना बिल्कुल भी नहीं करना पड़ता है।
तो ये था इनके हथेली का पूर्णतः विश्लेषण। अगर आपको हमारा ये वीडियो पसंद आया, लाइक कर दे, कमेंट कर दे, सब्सक्राइब कर दे। अगर आप व्यक्तिगत रूप से हस्तरेखा दिखा के सही जानकारी प्राप्त करना चाहते हैं, हमारा WhatsApp नंबर डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, लेके आप संपर्क कर सकते हैं। धन्यवाद।